हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और आज का टॉपिक है क्लोरीन के आक्सीअम्ल। क्लोरीन के चार आक्सीअम्ल समझेंगे। यहाँ पर सीधा क्वेश्चन सिंपल तरीके से पूछा जाएगा। क्लोरीन के आक्सीअम्ल, संरचना, सूत्र और ऑक्सीकरण संख्या निकालिए। ये चीज तो आपको बहुत सिंपल तरीके से यहाँ पर समझाऊंगा, बस आपको पाँच से आठ मिनट यहाँ पर देना है। तो पहला है हाइपोक्लोरस अम्ल, दूसरा पढ़ेंगे क्लोरस, क्लोरिक, परक्लोरिक। सिंपल है ना, हाइपोक्लोरस, क्लोरस, क्लोरिक, परक्लोरिक, ये चार हैं। हाइपोक्लोरस, क्लोरस, क्लोरिक, परक्लोरिक, चार आप याद कर लोगे, सिंपल है। और सूत्र भी है, जैसे एच सी एल ओ है, क्लोरस का H C L O two हो जाएगा, क्लोरिक का H C L O three हो जाएगा और परक्लोरिक का H C L O four हो जाएगा। तो क्रम से आप यहां पर नाम यदि आपको पता है तो सूत्र तो आसान है याद करना। एच सी एल ओ है, H C L O two, H C L O three और H C L O four, ये क्रम से आपके सूत्र हो जाएंगे। तो पहला आपका हाइपोक्लोरस अम्ल है, इसका हम यहाँ पर ऑक्सीकरण संख्या आपको निकाल कर दिखाएंगे। ऑक्सीकरण संख्या कैसे निकालते हैं क्लोरीन का, कि जैसे हमारे पास हाइड्रोजन का होता है प्लस वन, ठीक है, क्लोरीन का निकालना है प्यारे बच्चों तो एक्स मान लिए, ऑक्सीजन का होता है माइनस टू और टोटल जो ऑक्सीडेशन नंबर, टोटल कुल योग जीरो के बराबर होता है। यदि हम यहाँ पर कैलकुलेट करें तो दो में एक घट जाएगा तो माइनस एक बराबर जीरो, और जब पक्षांतर कर देंगे प्यारे बच्चों तो प्लस वन हो जाएगा। ठीक है, इतना क्लियर। अब यहाँ पर मैंने ऑक्सीकरण संख्या आपको बता दिया। संरचना मैं यहाँ पे बना देता हूँ, संरचना आपको पता होना चाहिए। संरचना यहाँ पर सिंपल है, एक आपके पास क्या है, क्लोरीन है और एक हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन। तो यहाँ पर आपको संरचना हेडिंग डाल लेना है, संरचना सिंपल। संरचना में क्लोरीन है, ऑक्सीजन है, तो ऑक्सीजन के साथ ये क्लोरीन जुड़ गया क्योंकि ऑक्सीजन में दो बंध बनाने की क्षमता है, और प्यारे बच्चों हाइड्रोजन हो गया। ठीक, ये हो गया, ये आपका संरचना है। बिल्कुल क्लोरीन की ऑक्सी अम्ल आपको क्रम से लिखना है। क्लोरीन का अम्ल हो गया, सूत्र लिख दे लिख दोगे आप, फिर ऑक्सीडेशन नंबर लिख दोगे, फिर संरचना एक साइड में, क्रम से चारों को नाम, फिर आप, आपका हो जाएगा यहाँ पर बच्चों सूत्र, फिर ऑक्सीडेशन नंबर और फिर संरचना हो जाएगा। ये पहला हो गया कंप्लीट। तीन हम और देखेंगे, पहला हाइपोक्लोरस, हाइपोक्लोरस अम्ल, फिर दूसरा क्लोरस, फिर क्लोरिक और परक्लोरिक। दूसरा देखिए क्लोरस अम्ल जिसका सूत्र है H C L O two, oxidation number plus three. देखिए हाइपोक्लोरस में एच सी एल ओ था और क्लोरस में एच सी एल ओ टू, तो पहला यदि आपसे याद है तो दूसरा भी आसानी से याद हो जाएगा, H C L O two, H C L O two. ठीक है, ऑक्सीकरण संख्या निकालते हैं प्यारे बच्चों। ऑक्सीकरण संख्या यहाँ पर हमने ऑलरेडी थ्री लिख दिया है, लेकिन आपसे यदि नहीं बन रहा है तो आप यहाँ से निकाल सकते हो। कैसे, हमने कहा ना हाइड्रोजन का प्लस वन होता है प्यारे बच्चों, क्लोरीन का एक्स और ऑक्सीजन दो है, लेकिन एक ऑक्सीजन का माइनस दो होता है और टोटल होता है जीरो के बराबर। तो यदि यहाँ पर आप करोगे तो एक हो जाएगा, फिर एक्स हो जाएगा, दो दूना चार हो जाएगा बराबर जीरो, चार में एक घटाओगे तो कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा बराबर जीरो, एक्स बराबर प्यारे बच्चों प्लस थ्री हो जाएगा, एक्स बराबर प्लस थ्री हो गया यहाँ पर ऑक्सीकरण संख्या, ठीक है, ऑक्सीकरण संख्या प्लस थ्री हो गया। अब आप थोड़ा सा यहाँ पे संरचना कर लें, क्या संरचना, संरचना करेंगे तो आपको यहाँ पर देखना है कि क्लोरीन के साथ आपके पास दो ऑक्सीजन है और एक हाइड्रोजन है। तो संरचना बनाते समय ध्यान दीजिएगा, जैसे हमारे पास ऑक्सीजन दो है प्यारे बच्चों, तो दो ऑक्सीजन कर लिया हमने और एक क्लोरीन है, तो क्लोरीन यहाँ पर जो है एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा त्याग देगा प्यारे बच्चों, और उसे एक के साथ बंध बनाता है, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं हो सकता, यहाँ पर जो लोन पेयर है वो क्रिया करेंगे बॉन्ड पेयर के रूप में, और एक हाइड्रोजन यहाँ पर, सबका वैलेंसी कंप्लीट हो गया। ये हो गया इसका संरचना। तो संरचना आपको बनाना है ना पड़ेगा प्यारे बच्चों, क्योंकि संरचना से ही आपके नंबर मिलेंगे। यदि संरचना आप नहीं बनाएंगे तो आपके नंबर कट जाएंगे। तो ये हो गया आपका दो, पहला हाइपोक्लोरस, दूसरा क्लोरस, ठीक, और H C L O, H C L O two. इसके बाद हम तीसरा देखेंगे प्यारे बच्चों, तीसरा हो जाएगा क्लोरिक अम्ल। क्या? क्लोरिक अम्ल, क्लोरिक अम्ल। क्लोरिक अम्ल का यदि हम फार्मूला की बात करें तो पहला एच सी एल ओ था, दूसरा एच सी एल ओ टू, और यहाँ पर एच सी एल ओ थ्री हो जाएगा। ऑक्सीकरण संख्या यदि हम बात करें ऑक्सीडेशन नंबर, तो प्यारे बच्चों तीन का दो से मल्टीप्लाई करो, तीन दूना छः और छः में एक घटा दोगे कितना आ जाएगा, प्लस पाँच आ जाएगा। ऑक्सीकरण संख्या ऐसे निकाला जाता है, बिल्कुल सिंपल है ना। संरचना आप इसका आसानी से बना सकते हैं। संरचना, संरचना कैसे बनाओगे आप लोग, थोड़ा देखिएगा। कितने यहाँ पे क्लोरीन है, एक सिंगल क्लोरीन है तो एक सिंगल क्लोरीन यहाँ पर कर लेते हैं। ऑक्सीजन कितने हैं, तीन है ऑक्सीजन, तो ये ऑक्सीजन एक कर दो इधर और इसके साथ जोड़ दो हाइड्रोजन, और दो ऑक्सीजन आप जोड़ दो डबल बॉन्ड के साथ, ठीक है। ये हो गया आपका संरचना। इसका ऑक्सीकरण संख्या यूं ही आसानी से आप निकाल सकते हो। एक्स कर दो आप क्लोरीन का, हाइड्रोजन का एक और तीन क्लोरीन है तो माइनस दो का मल्टीप्लाई कर दो। अब यहाँ पर करोगे प्यारे बच्चों तो एक्स धन एक और यहाँ तीन दूना छः बराबर जीरो, एक्स माइनस छः, छः में एक घटा दो तो पाँच आ जाएगा। कुल मिलाकर x बराबर आ गया प्लस फाइव, एक्स बराबर प्लस फाइव आ गया ऑक्सीडेशन नंबर, ठीक है, क्लियर है। चलिए, पहला था हाइपोक्लोरस, दूसरा क्लोरस, तीसरा chloric, H C L O, H C L O two, H C L O three. फिर हमारा अगला है जो चौथा नंबर है वो है परक्लोरिक अम्ल। क्या? परक्लोरिक अम्ल, परक्लोरिक अम्ल।
परक्लोरिक अम्ल प्यारे बच्चों, ठीक है। परक्लोरिक अम्ल का जो सूत्र है H C L O three है, क्या है, H C L O four हो गया, ठीक है। H C L O three chloric का था और H C L O four, चार दूना आठ, आठ में घटाओगे तो प्लस सात आ जाएगा, कितना आ जाएगा, प्लस सात। ऑक्सीडेशन नंबर कितना हो जाएगा, प्लस सात, ठीक, प्लस सेवन हो गया ऑक्सीडेशन नंबर, ऑक्सीकरण संख्या प्लस सात हो गया। इसका संरचना देखिए, चार दूना आठ, आठ में घटा दो प्लस सेवन, और इस तरह भी निकालते आप, आपको आना चाहिए, सिंपल है। संरचना आप बना दो, संरचना बना दो, तो यहाँ पर भी क्लोरीन सिंगल है, लेकिन यहाँ पर ऑक्सीजन आपके पास एक क्लोरीन सिंगल है और एक ऑक्सीजन ऐसा जोड़ दो, हाइड्रोजन जोड़ दो, फिर यहाँ पर तीन ऑक्सीजन जोड़ोगे आप, ये हो गया आपका संरचना, बिल्कुल सिंपल है। और इस प्रकार से ऑक्सीकरण संख्या भी निकालना यदि यहाँ पर सीखे प्यारे बच्चों, देखिए हाइड्रोजन एक तो प्लस एक, क्लोरीन एक्स और चार गुणे माइनस दो बराबर जीरो, और एक धन एक्स और चार दूना आठ बराबर जीरो, एक्स माइनस सात बराबर जीरो, एक्स बराबर प्लस सात हो गया। इस प्रकार से इसका संरचना कंप्लीट हो गया। तो देखिए सात से आठ मिनट आपके समय वेस्ट हुए, लेकिन उम्मीद करता हूं कि क्लोरीन के ऑक्सी अम्ल तो आपसे बन ही जाएगा, सिंपल है। और यदि आप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर, कर दीजिएगा ताकि आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलता रहे। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।